मस्य यश्य में मिले प्यारे भाईयों और बहनों स्वागत है आपका फिलीपियों की पत्रि के चौते और आखरी अध्याई के तीसर दिन में आज हम फिलीपियों 4-10-13 आयातों को देखेंगे इस अध्याई में हम बात कर रहे हैं आनंद की और उन बातों की जो अक्सर हमारी शान्ती भंग करके हमारे आनंद को छीन लेती है और उनमें से एक चीज है संतोश का अभाव तो आज के संस्क्राण में हम जानेंगे कि पौर से संतुष्टी का राज क्या था और साथ में कुछ और भी देखेंगे देखेंगे कैसे बाइबल का कोई भी कथन केवर उसके संदर्ब में ही देखा जाना चाहिए और कैसे संदर्व से बहार निकाल करकर बाइवल के आयातों को हम उप्योग करते हैं और गलत शिक्षा देते हैं तो उसके बाद हम कैसे मायूस हो जाते हैं तो अगे बंड़े से पहले वीडियो को लाइक करके कुछ मित्रों के साथ शेयर भी कर लिजिए और जो नए है या अभी तक आगर आप में सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करकर बेल आइकन जरूर दबा दिजिए ताकि नए अधियन के सारे नोटिफिकेशन सोमवस शुकरवार आपको मिलते रहें तो शुरू करता हूँ पढ़कर मैं फिलिप्यो चार दस से तेरा मैं प्रभू में बहुत आनंदित हूँ कि अब इतने दिनों के बाद तुम्हारी चिंता मेरे विशय में फिर जागरित हुई है निश्चे तुम्हे आरंभ में ही इ अफसर ना मिला यह नहीं कि मैं अपनी घटी के कारण यह कहता हूँ कि मैंने यह सीखा है कि जिस दशा में हूँ उसी में संतोश करो मैं दीन होना भी जानता हूँ और बढ़ना भी जानता हूँ हर एक बात और सब दशाओं में मैंने त्रिप्त होना भूका रहना और गटना सीखा है, जो मुझे सामर्थ देता है, उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ, आप ए तेरा आयात देखा, कई बार आपने इसको धोराया भी होगा, जो मुझे सामर्थ देता है, उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ, सच में, कुछ भी कर सकता हूँ, कैर इसके बारे में हम समझेंगे तो अंतर जरूर बने रहिएगा सबसे पहले हम बात करते हैं संतोष के attitude की जी हां संतोष भी एक attitude एक मनोभाव है संतोष एक ऐसी मानसिक अवस्ता है जिसमें व्यक्ति अपनी वर्तमान दशा में चाहे कैसी भी हो अच्छी हो या बुरी कैसी भी उसमें पूर्ण आनंद का अनुभव करता है ना उसे किसी बात की काम न रहती है नहीं किसी बात की शिकायत हर सिती में positive बन रहने के लिए संतोष बहुत ही जरूरी है हिंदु धर्म में भी संतोष को को एक मानसिक अवस्ता को एक योग बताया गया है अब यह हमें बहुत ही अधिक कठीन लगता है हर दशा में हम कैसे बिना शिकायत करें खास तो और पर परिस्तितिया बहुत ही खराब हो हो जाए जब परिष्जदी बढ़िया है तो भी असंतुष्ट रहते है तो कि बढ़िया कुछ तो ऐसा होता है जिसे कमी हमें खलती है तो जब बढ़िया परिस्तिती में ही आंधित कैसे रहे हम देखते हैं कि week अभी है कि पता है नहीं हो सकते हो जाए पर इसके बावजुत्वे बिलकुल शान थैंस्थ्र आनंदित में किसी भी बात की शिकायत वह नहीं कर रहा और यह कैसे संभव है पॉलुस के पास संतोष्टिका क्या कोई रहस्य कोई राज था पॉलुस कहता है 11 आयात में मैंने यह सीखा है कि जिस दशा में भी हूँ उसी में संतोष करूँ और उस कहता है मैंने सीखा है मैंने सीखा है हर सिती में संतोष खुद बख खुद से नहीं होता ऐसा नहीं हो सकता कि कोई इस तरह से संतोष के साथ पैदा हुआ हो कोई वर्दान नहीं है ये सीखना पड़ता है इस जगत के जो तरीके हैं वे हम में असंतोशी पैदा करते हैं दूसरों के साथ तुलना करना वे मुझे से बैतर सिती में कैसे है क्यूं है बहुत इकतावाद अवास्तविक अप्विक्षाए इर्शा, डर नकारतमक सोच अपून इच्छाए सुवार्थी महत्वकानशाए खुद के लिए जरू से ज़्यादा उचे मापदंड ये तमाम चीजे इस जगत की जो हमारे व्यक्तित्वों को ऐसा बना देती हैं कि हम संतुष रहे ही नहीं सकते तो हर परिस्तिती में संतुष सीखना पड़ता है कुछ आदते हैं जिनको जान बूच कर बदलना पड़ता है कुछ नई आदते हैं जो सीखनी पड़ती है चार आदते जो हमें डालनी पड़ती है जो पॉलुस की संतुष्षी का राज था जैसा कि मैंने कहा कि यह आदत है और आदते आप बनाते हैं अभ्यास के जरीए एक दिन में नहीं होता पर रोज आपको अभ्यास करना पड़ता है तो पॉलुस का पहला रास्ता धन्यवाद और कृतग्या था दरसल वे यह पत्र धन्यवाद देने के लिए ही लिख रहा था जो भेज फिलिप्यों के मंडरी ने उसे भेजी थी उसके लिए वेकृतग्या था उसके पास जो था उसके लिए वेकृतग्या था वे इस बात के लिए कृतग्या था कि कुछ है जो कुछ लोग हैं जो उससे प्रेम करते हैं उसकी परवा करते हैं वे कृतग्या था कि इस मुश्किल समय में जब वे कैद में हैं वे अकेला नहीं हैं उससे प्रेम करने वाए लोग हैं अधितर समय क्या होता है जो हमारे पास उसके बारे में हम सिर्फ सोचते रहते हैं जो हमारे पास है उसके बारे में धन्यवाद देते ही नहीं है कोई न कोई हमेशा ऐसा होगा जो जिसके पास वो होगा जो आपके पास नहीं है और कई लोग ऐसे होंगे जिनके पास वह नहीं है जो आपके पास है तो जो आपके पास है उसके लिए कृतग्यर होई है आप देखेंगे पॉरुस हमेशा धन्यवाद देता है कोई भी पत्र उठाकर देल नहीं देखें शुरुआत वो धन्यवाद से होता है एक बात बता हूँ बुरी से बुरी सिति में भी आपके पास ऐसा कुछ तो होगा ज जिसके लिए आप परमिश्र को धन्यवाद दे सकते हैं दूसरा रास्था इस बात को स्विकार ना कि इस संसाय में सिपी बदलती रहती है एक जैसी नहीं रहती पॉरुस कहता है 12 आयात में मैं दीन होना भी जानता हूँ और बढ़ना भी जानता हूँ हर एक बात और सब द यह संतोशना नहीं वे जो कुछ भी कह रहा है वे उसके मसी जीवन की और सेविकाय के दोरान भोगे वे कष्ट और कठिनाईयों पर आधारित है उसमें मसी की सेवा में बहुत कुछ सहा था कोड़े खाए भूका रहा प्यासा रहा बंदी बना रहा पर ऐसे समय था जब उस सहास और धीरच पैदा करता है और आप आधिसिती में भी संतुष रहने में मदद करता है हमने देखा था पौल उस कैद में था पर वैं जानता है कि या तो वह कैद से छूट जाएगा या फिर उसे मौत के घाट प्तार दिया जाएगा और ऐसा भी होता है तो अच्छा है म मसी येश्व की पास रह जाएगा इस जगत के लोग डरे सैं में रहते हैं क्योंकि उनके पास आशा नहीं होती ना हम विश्वासियों के पास तो हर समय सबसे महान आशा है येश्व मसी में महीमा की आशा हम जानते हैं कि हमारी एस्तिती जरूर बदलेगी चाहे जीवित र वह था साद्गी का जीवन आज की बहुत लिकतावाद की दुनिया में इस साद्गी का मुल्य ही नहीं रह गया विग्यापन चीख चीख कर आपको यह बताने कोशिश करते हैं कि जब तक आपके पास वह वाली वस्तु नहीं है ना आपका जीवन अधुरा है विग्यापन आपकी अभिलाशाओ को आपकी आवशक्ताओं में बदल देते हैं पर सोचिए आपको कितना चाहिए कितना है आवशक्ताओं को बढ़ाओगे उतना ही आपके जीवन में से संतोष जाता रहेगा जितनी ही जरुरते कम होंगी उतना ही आप हर परिस्थिती में संतुष्ट रहे पाओगे, परमिश्रों को धन्यवाद दे पाओगे और आनंदित रहे पाओगे पॉरुस को हम देखते हैं कि हर सिती में वे अपने आपको ढाल पाता था कैसे? क्योंकि उसने अपनी जरूरतों को बहुत ही कम कर लिया था चौथा और सबसे मैत्वपूर्ण राज संतोष का येश्यू मसी पर भरोसा परमिश्रों भरोसा पॉरुस कहता है जो मुझे सामर्थ देता है उसमें से मैं सब कुछ कर सकता हूँ अब इसको इसके संदर्ब में देखना बहुत जरूरी है नहीं तो गलत मतलब भी निकलेगा निकले मतलब ऐसा लगेगा जैसे मैं येश्यू मसी में हूँ अगर मैं तो मैं कुछ भी कर सकता हूँ सरवशक्तिमान बन गया जी मैं एक क्या हुआ एक विश्वासी की बेहन को लगा ता एक पहलवान टाइप का सवरा बंदा था गुंडा टाइप का वो छेरचा कर रहा था एक दिन जी हमारे इस विश्वासी भाई को कैश आगया वो उठ खड़ा हुआ उसने कहा जो मुझे सामत देता है उसमें मैं सब कुछ कर सकता हूँ और जाकर उसने उस गुंडे को लड़काल दिया लड़ाई के लिए अब यह भाई से पत्ल दूबले और वे गुंडा कसरत करने वाला पहलवान उसने हमारे इस विश्वासी भाई को बुरी तरह से दो दिया अब यह भाई confused पूछ रहते हैं येश्व मसी की सामर्द उनके अंदर काम क्यों नहीं की क्या पर्मिश्व को बचन गलत है नहीं उसको समझने का और उप्योप करने का तरीका गलत है हमारा बिना संदर्ब कि आप किसी भी कथन का कुछ भी मतलब निकाल सकते हो पॉलस इस बात को कठिनाई का सामना करने हर स्थिती में संतोष रखने शांती रखने और अपने आनंद को बरकरार रखने के संदर्ब में कह रहा है कह रहा है इसका मतलब है कि मसी जीवन में जब आप अपने विश्वा से कारण कठिनाईयों का सामना करते हो, कष्ट का सामना करते हो, जब आपको सताया जाता है, आप संघर्ष करते हो, आपके पास अभाव होता है, तो यह आप अपनी खुद की शक्ती से नहीं सह सकते, आप अपनी खुद की शक्ती को पर निर्बर रहकर नहीं कर सकते, पर परमिश्वर है जो ऐसे में आपको सामर्थ देता है पॉल उस कह रहा है कि आपका संतोश और आनंद परिस्थित उपर निर्भर नहीं है आपकी खुद की चेश्टा पर भी निर्भर नहीं है हिंदु धर में पतांजल योग में संतोश योग आपकी खुद की चिष्टा के और साधना के ओपर आधारित है पर एक मसी के लिए यह परमेश्य की सामर्थ पर निर्बर है यह आयात ऐसा बिलकुल नहीं सिखाती कि आप सर्वशक्ति मान बनकर कुछ भी कर सकते हैं पर यह कहती है कि हम परमेश्य की साहेता से उन सब चीजों को कर सकते हैं जो हमारे आत्मिक विकास लाती है जो परमेश्य के इच्छा के अनुसार है तो आप परमेश्य के सामर्थ को अपने जीवन के हर एक चित्र में पैचाने और उसमें निर्बर रहें चाहे वे किठिनाईयों का सामना करना हो नई चुनातियों को स्विकार करना हो या दैनिक जीवन के कारियों को पूरा करना हो या फिर येश्यू के आटिचूट को अपनाना आटिचूट बनाना हो या पौरुस की तरह हर परसीदी में संतुष्ट रहकर आनंदित रहना हो जो सुनने में तो मुझा अच्छा लगता है पर करने में लगता है भाई मुझसे नहीं होगा हाँ आपसे नहीं होगा पर ये शुमसी जो आपको सामर देता है उसमें होगा पक्का होगा आज की वचन से आपने क्या सीखा कमेंट्स में लिखके में को बताईए कम से कम आमीन ही लिख दीजिए कमेंट्स के अंदर लाइक और शेयर कीजिए परमेश्य के वचन की सही समझ लोगों तक पहुचाने में मेरी मदद कीजिए मैं आपको मौका देना चाहता हूँ इस सेवा में मेरे सहभागी बनने का कोई भी उपहार या भेट धन्यवाद के साथ परमेश्य के राज्य के लिए स्विकारिय है यह रहा मेरा नंबर जिस पर यूपियाई के जरिया भेट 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 सकते हैं इसी नंबर पर वाटसेप पर मुझे व्यक्ति के दूप से संपर कर सकते हैं सवाल पूछ सकते हैं प्रात्ना निवेदन भेश सकते हैं तो कल तक के लिए आग्या दीए ये ये शुमसी का अनुगरव पिता परमेश्य का प्रेम और पवित्रा आत्मा की सहे भागिता आपके साथ बनी रहे हमेशा हमेशा के लिए आमीन